Student, today topic is complex tissue. तो अगर बच्चों मैं बात करूं पिछले वीडियो की, तो पिछले वीडियो हमने पढ़ा था सिंपल tissue, ठीक है। तो सिंपल tissue में हमने क्या देखा था कि सिर्फ एक तरह के सेल पाए जा रहे थे। Complex tissue में क्या होगा, एक से ज़्यादा तरह के सेल पाए जाएंगे। जैसे इसके अकॉर्डिंग, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग देखो आप, लिखा है complex tissue are made up of more than one type of cell, ठीक है। Complex tissue वो होंगे जिसमें एक से ज़्यादा तरह के सेल पाए जाएंगे, ठीक है। ये एक से ज़्यादा सेल से बने होंगे। और जो Complex tissue होंगे ये भी क्या होंगे, परमानेंट tissue होंगे। परमानेंट क्या होता है बच्चों, जैसे हमने पहले पढ़ा था मेरिस्टेमेटिक tissue, एक मेरिस्टेमेटिक tissue, एक परमानेंट tissue. मेरिस्टेमेटिक tissue वो tissue होते हैं जिनके पास डिवाइड करने की कैपेसिटी खत्म हो जाती है, मतलब कि एक सेल से दो सेल, दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच, उसमें क्या होता है सेल के नंबर इंक्रीज करते जाते हैं। बट परमानेंट tissue में क्या होता है, डिवाइड करने की कैपेसिटी नहीं होती है, वो खत्म हो जाती है, तो वो परमानेंट tissue में कन्वर्ट हो जाते हैं। जो Complex tissue हैं वो कैसे हैं, परमानेंट हैं, ठीक है। उसके बाद देखो, these cells which constitute these tissue coordinate with each other to perform a common function. अभी देखो क्या इसमें एक से ज़्यादा तरह के सेल पाए जा रहे हैं, वो सारे सेल क्या करेंगे, इकट्ठे हो जाएंगे, इकट्ठे परफॉर्म करेंगे सिंगल फंक्शन, ठीक है। उनके बीच में कोऑर्डिनेट बन जाएगा, एक कोऑर्डिनेशन बन जाता है, ठीक है। जब उनके अंदर कोऑर्डिनेशन बनेगा तो वो कोई भी काम आसानी से कर सकते हैं। They are conducting tissue which transfers water, mineral salts and food material to various parts of the plant body. मतलब ये Complex tissue हैं जो हैं वो क्या है, कंडक्टिंग tissue है। कंडक्टिंग का मतलब होता है जो ट्रांसपोर्ट में काम करेंगे। कौन से ट्रांसपोर्ट में, उनके फूड के और उनके पानी के। जैसे प्लांट्स को रूट्स में हम लोग पानी देते हैं तो पानी रूट्स से क्या जाएगा, लीव्स में जाएगा, और लीव्स में क्या होगा, प्लांट अपना फूड बनाएंगे, और जो प्लांट के लीफ में फूड बना है वो कहाँ पे आएगा, रूट्स तक आएगा। तो मतलब रूट से पानी को ऊपर पहुंचाने का काम भी यही करेंगे Complex tissue अपने। उसके बाद जो फूड बन रहा है प्लांट्स के उप-, आ, पत्तों में, वो कहाँ नीचे लाने का काम भी कौन करेंगे, Complex tissue करेंगे। तो हम देखते हैं Complex tissue कितने तरह के हमारे पास, तो दो तरह के हैं, एक जाइलम और सेकंड इज फ्लोएम। तो जाइलम की बात करें, जाइलम का क्या फंक्शन होता है, जो जाइलम होता है ट्रांसपोर्ट करता है वाटर। जो प्लांट के अंदर पानी का ट्रांसपोर्ट होना है, जैसे पानी हम रूट्स में देते हैं, जड़ों में देते हैं, तो हमने जब पानी दिया प्लांट्स को तो प्लांट्स के पत्तों तक पानी पहुंचा, तो उसको पहुंचाने का, वहां तक ले जाने का काम किसका था, जाइलम का काम था, ठीक है। Xylem is made up of cell that are mostly dead. देखो जाइलम जिसका बना होगा, जाइलम एक सेल का बना होगा, तो वो ऐसे सेल्स के बने हैं जो मोस्टली क्या हैं, डेड होते हैं, ऐसे सेल जो मोस्टली डेड होते हैं, ठीक है। The wall of these cells are thick with deposit of lignin. जो इनकी वॉल होगी सेल्स की, सेल की जो आउटर कवरिंग की जो वॉल होगी वो थोड़ी सी थिक होगी। थिक होने का रीज़न क्या है, उनके पास जो लिग्निन की डिपॉजिट होती है, क्या होती है, लिग्निन, लिग्निन की डिपॉजिट होती है, जिसकी वजह से जो उनकी वॉल है वो क्या होती है, थिक होती है। They run through the entire length of root, stem and leaves, conducting water and dissolve salt from the roots upward. अब क्या है यहाँ पे, जो इसके अंदर जाइलम है ना, प्लांट के अंदर जो जाइलम होगा वो पूरे प्लांट में रनिंग करेगा, पूरे प्लांट में होगा, रूट से लेकर स्टेम तक, लीव्स तक होगा, ठीक है। और इसका क्या काम होता है, इसका काम होता है कि जो पानी को कंडक्ट करना है और डिजॉल्व साल्ट, कुछ अमाउंट में साल्ट्स को भी ये क्या करेगा, कंडक्ट करेगा from roots to upper part of the plants. तो जैसे डायग्राम में देखो आप, मैंने दिखाया है जाइलम वेसल के डायग्राम देखो, इसमें मैंने एरो के में दिखाया है कि वन वे, वन वे दिखाया है ना, मैंने लिखा है वहाँ पे वन वे ओनली जाइलम, ठीक है। उसके बाद ये वार्ड, आ, आपको मैंने अभी बताया कि जो इसकी वॉल होती है वहाँ पे क्या होता है, थिक डिपॉजिट होती है किसकी, लिग्निन की। तो आप देखो वहाँ पे लिग्निन की डिपॉजिट भी दिखाई हुई है, ठीक है, थिक है थोड़ी सी। उसके बाद जो जाइलम का बच्चों फंक्शन होता है वो सिर्फ एक एक, मतलब कि वन वे होता है। वन वे मतलब एक तरफ जाएगा, सिर्फ नीचे से ऊपर को जाएगा, ऊपर से नीचे को नहीं ये वेसल्स काम करेंगी। ये काम कहाँ से करेंगे, सिर्फ नीचे से ऊपर को पानी पहुँचाने का काम करेंगे, ये नहीं कि ऊपर से पानी को नीचे लेकर आनी है, ऐसा नहीं होगा। रूट से पानी को ऑब्जर्व करके ये क्या करेंगे, ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में जाएंगे, सिर्फ एक डायरेक्शन में जाएंगे। इस चीज़ का आप ध्यान देना। अब इसकी अपोजिट हम फ्लोएम का देखते हैं, तो phloem is made up mostly of living cells, they are elongated and tubular. जो आपके फ्लोएम सेल होंगे वो किससे बने होंगे, मोस्टली इसके अंदर लिविंग सेल्स होंगे। जैसे आपने जाइलम का देखा था हमने, जाइलम में क्या था, मोस्टली डेड सेल्स थे, बट आप फ्लोएम में बात करेंगे तो फ्लोएम में क्या है, मोस्टली लिविंग सेल्स हैं, ठीक है। They are thin cell walls made of cellulose. जो इनकी सेल वॉल हैं वो क्या है, बहुत ही थिन है, पतली है, ठीक है, जो किसकी बनी हुई है, सेलुलोज की बनी हुई है। अगर हम फ्लोएम की, जाइलम की बात करें तो उसकी सेल वॉल, जिसकी वॉल थी वो क्या थी, थिक थी, जो किसकी बनी थी, लिग्निन की बनी थी। यहाँ पे किसकी बनी है, फ्लोएम में आपके सेलुलोज की बनी हुई है। अगर आप डायग्राम में देखो तो डायग्राम में देखो इसमें क्या होता है, एरो ऊपर कोई बनाया मैंने और नीचे कोई बनाया है, मतलब ये क्या करता है, फूड को नीचे से ऊपर भी ले जाएगा पत्तों तक, और जो फूड पत्तों में बन रहे हैं, लीव्स में बन रहे हैं, वो नीचे रूट्स तक भी लेकर आएगा। मतलब जो आपका फ्लोएम है वो दोनों डायरेक्शन में काम करेगा, और जो जाइलम था ओनली वन डायरेक्शन में काम कर रहा था, ओनली अपवर्ड डायरेक्शन में, और जो फ्लोएम है वो आपका अपवर्ड डायरेक्शन में भी जा रहा है और नीचे को भी आ रहा है।